Audio Jungle.
Subscribe करें b news को और बेल आइकन दबाएं।
यूपी बोर्ड के स्कूलों की मेहरबानी से हाई स्कूल के छात्र छात्रों की इस बार बले बले हो जाएगी। यूपी बोर्ड आप बोर्ड के अफसर दसवीं बारहवीं के रिजल्ट अप बोर्ड रिजल्ट्स 2018 देने की तैयारी में जुटे हैं। यूपी बोर्ड का रिजल्ट 28 से 30 अप्रैल के बीच जारी हो सकता है। स्टूडेंट्स रिजल्ट अप स्प्रेसल्स अपने इन पर देख सकते हैं। यूपी बोर्ड से जुड़े पच्चीस हजार से अधिक राजकीय सहायता प्राप्त और वित्तविहीन स्कूलों ने 30 नंबर के आंतरिक मूल्यांकन में दसवीं के छात्र छात्रों को दिल खोलकर नंबर दिए हैं। अधिकांश स्कूलों ने अपने बच्चों को 25 से अधिक अंक दिए हैं ताकि रिजल्ट अच्छा रहे। बोर्ड ने शैक्षिक सत्र 2011 से 12 से कक्षा 9 व 10 के सभी विषयों में प्रायोगिक, प्रोजेक्ट व सृजनात्मक कार्य और आंतरिक मूल्यांकन पद्धति लागू की थी। इसके तहत हाई स्कूल के सभी विषयों में 70 अंकों की लिखित परीक्षा और शेष 30 अंक प्रायोगिक एवं आंतरिक मूल्यांकन के निर्धारित किए गए। यह परीक्षाएं हर दो महीने पर अगस्त, अक्टूबर और दिसंबर में करवाने का प्रावधान है, लेकिन अधिकांश स्कूलों में आंतरिक मूल्यांकन ही नहीं कराया जाता। शिक्षक अपने मन से बच्चों को नंबर दे देते हैं और वही नंबर स्कूल बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर देता है। बोर्ड सूत्रों की माने तो बड़ी संख्या में दसवीं के छात्र छात्रों को 30 में से 26, 27 और 28 नंबर मिले हैं। जाहिर है दसवीं में पास होने वाले बच्चों की मेरिट में इन नंबरों की महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी। इस साल हाई स्कूल की परीक्षा के लिए छत्तीस लाख पचपन हजार छह सौ इक्यानवे, इक्कीस लाख तैंतालीस हजार तीन सौ सत्तासी बालक व पंद्रह लाख बारह हजार तीन सौ चार बालिका पंजीकृत थे। इनमें से छह लाख साठ हजार पाँच सौ सात छात्र छात्रों ने परीक्षा छोड़ दी थी। स्टूडेंट्स लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम पर भी रिजल्ट चेक कर सकेंगे। इसके लिए इस लिंक पर क्लिक कर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन होने पर आपको रिजल्ट का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा।